आप देख रहे हैं chauhan videos और आज की वीडियो में हम काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक के बारे में बात करने वाले हैं, क्योंकि December 2024 के एग्ज़ाम से रिलेटेड आपके लिए इग्नू की तरफ से काफ़ी बड़ी अपडेट जारी की गई है। तो आज की वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, आप इसे पूरा ज़रूर देखें और अंत तक देखें। तो वीडियो की शुरुआत करते हैं और ये इग्नू की वेबसाइट है, अब तो आप जानते ही होंगे। अब न्यू वेबसाइट इसी तरीके से कुछ आपकी दिखती है। आपको क्या करना है, स्टूडेंट सर्विसेज में जाना है। स्टूडेंट सर्विसेज को आप क्लिक कर दीजिए यहाँ पर से, और आप जब इसमें नीचे जाएंगे तो आपको यहाँ पर डाउनलोड का सेक्शन नज़र आ रहा होगा। ये जो डाउनलोड का सेक्शन है इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे ही आप यहाँ पर क्लिक करेंगे, आपके लिए जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर्स है उस पर आपको क्लिक कर लेना है। और आप यहाँ पर देख सकते हैं कि जून 2024 के previous year question papers update कर दिए गए हैं। मैंने इनके बारे में आपको काफ़ी बार बताया कि क्यों आपके लिए जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर्स होते हैं वो काफ़ी इंपॉर्टेंट होते हैं, क्योंकि आपके 15 से 20% मार्क्स जो होते हैं वो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर से ही आपको मिल जाते हैं। प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर से आपको इंपॉर्टेंट टॉपिक्स का पता चलता है, आपको एग्जाम पैटर्न का पता चलता है, साथ में ये पता चलता है कितने नंबर के मार्क्स के क्वेश्चंस आपके आने वाले हैं, मैक्सिमम मार्क्स क्या है, शॉर्ट आंसर्स पूछे जाएंगे, लॉन्ग आंसर्स पूछे जाएंगे, सारी तरीके की जानकारी आपको प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर्स पर मिल जाती है। तो आपको अगर इग्नू में एग्जाम्स की तैयारी करनी है, प्रिपरेशन करनी है, सबसे पहला काम आपको प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर्स को डाउनलोड करना होता है और उसके बाद उनको देखना होता है कि उसमें इंपॉर्टेंट टॉपिक्स कौन से हैं, इंपॉर्टेंट चैप्टर्स कौन से हैं, आपका एग्जाम पैटर्न क्या है, और फिर आपको अपनी तैयारी शुरू करनी चाहिए। तो December 2023 तक के क्वेश्चन पेपर तो ऑलरेडी यहाँ पर थे, लेकिन अब जून 2024 के क्वेश्चन पेपर भी यहाँ पर आ चुके हैं। आप यहाँ पर क्लिक कर सकते हैं, यहाँ पर आपको क्वेश्चन पेपर जून 2024 नज़र आ जाएगा। अब आपको करना क्या है, यहाँ पर अपने क्वेश्चन पेपर्स को ढूंढना कैसे जाता है उसके बारे में बात करते हैं। इसके लिए आपको अपना स्कूल पता होना चाहिए। अब ये स्कूल क्या है, यहाँ पर आप देख सकते हैं स्कूल नज़र आ रहा है, स्कूल ऑफ मैनेजमेंट स्टडीज़, यानी कि इसके अंदर आपका जो कोर्स है वो किसी जरूर इग्नू के अंदर इस, एक स्कूल के अंदर आता है। स्कूल ऑफ मैनेजमेंट हो सकता है, स्कूल ऑफ साइंसेज हो सकता है, स्कूल ऑफ सोशल साइंसेज हो सकता है। तो उसके अंदर फिर वो जो सब्जेक्ट्स होते हैं उसके अंदर वाले, वहाँ पर आप उनको ढूंढ सकते हैं। जैसा कि आप यहाँ पर ऊपर ही आपके लिए जो चॉइस बेस्ड क्रेडिट सिस्टम के B A G, B com G, B S C G के स्टूडेंट है उनके लिए शुरुआत में ही दिया हुआ है। आप जून 2024 पर क्लिक कर दीजिए और उसके बाद फिर एक एक करके इन सभी सब्जेक्ट्स के जो कोर्सेज के हैं, क्वेश्चन पेपर्स हैं, उनको आप डाउनलोड कर सकते हैं। यहाँ पर सिंपल क्लिक करके आपके पास ये क्वेश्चन पेपर जो है यहाँ पर आ जाएगा। आप यहाँ पर से इनको डाउनलोड कर सकते हैं।
आगे अगर आपको अपने क्वेश्चंस को ढूंढना है तो आप अपना स्कूल को चेक कर सकते हैं। जैसे ये स्कूल ऑफ मैनेजमेंट है, उसके बाद स्कूल ऑफ एजुकेशन है। आप आगे जाइए, यहाँ पर आपको स्कूल ऑफ कॉन्टिन्यूइंग एजुकेशन भी मिल जाएगा। स्कूल ऑफ हेल्थ साइंस के अंदर जितने भी हेल्थ रिलेटेड कोर्सेज है वो आपको यहाँ पर मिल जाएंगे। उसके बाद फिर आगे school of engineering and technology, school of social sciences को भी आप यहाँ पर देख सकते हैं। अगर आपका B L I S, M L I S है तो यहाँ पर आपको यहाँ पर नज़र आ रहा होगा बी एल आई एस का रिवाइज कोर्सेज की यहाँ पर आपको नज़र आ रहे हैं। तो इस तरीके से आपको अपना जो कोर्सेज है वो उनको ढूंढने के लिए अपना स्कूल पता होना चाहिए। अगर आपको यहाँ पर अपना स्कूल पता है तो आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है, काफ़ी ईजी हो जाएगा ये सारी चीज़ों को ढूंढना। आगे भी अगर हम देखें तो आपको मास्टर ऑफ आर्ट्स के कोर्सेज भी यहाँ पर अब नज़र आ रहे होंगे। तो आपको थोड़ा सा नीचे जाना है। स्कूल ऑफ ह्यूमैनिटीज़ काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है क्योंकि आपके 30 से 40% स्टूडेंट जो होते हैं वो स्कूल ऑफ ह्यूमैनिटीज़ के अंदर ही होते हैं, इग्नू के अंदर। तो आपको यहाँ पर स्कूल ऑफ ह्यूमैनिटीज़ में बहुत सारे जो क्वेश्चन पेपर्स हैं वो मिल जाएंगे आपके। यहाँ पर से लेकर यहाँ पर तक आप देख सकते हैं बैचलर डिग्री में कितने सारे क्वेश्चन पेपर्स यहाँ पर अवेलेबल हैं। उसके बाद अगर आपका साइंस रिलेटेड कोर्सेज है तो आपका एमएससी से रिलेटेड कोर्स है तो स्कूल ऑफ साइंसेज में आपको ये सारे कोर्सेज जो है मिल जाएंगे। थोड़ा सा नीचे जाना है बस आपको, और यहाँ पर आपको आप देख सकते हैं साइंस से रिलेटेड कितने सारे कोर्सेज हैं जहाँ पर के क्वेश्चन पेपर्स आप डाउनलोड कर सकते हैं। और नीचे जाएंगे तो आपको कंप्यूटर एंड इंफॉर्मेशन साइंस भी मिल जाएगा, जो कि आप देख सकते हैं कि इसमें B C A, M C A और इससे रिलेटेड certificate diploma के कोर्सेज हैं जो कि आपको यहाँ पर मिल जाएंगे। तो इस तरीके से आप अपना जो क्वेश्चन पेपर्स है उनको डाउनलोड कर सकते हैं। आपको सिंपली यहाँ पर क्लिक करना है और ये आपका क्वेश्चन पेपर जो है वो डाउनलोड हो गया। उसके बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं कि आपका कौन सा क्वेश्चन पेपर कितने नंबर का है। ये 100 नंबर का क्वेश्चन पेपर है जिसमें आपको पहला और दूसरा क्वेश्चन करना कंपलसरी है। उसके बाद 3 क्वेश्चन जो है आपसे अटेम्प्ट करने के लिए बोला गया। तो ये काफ़ी सारी जानकारी आपको यहाँ पर मिल सकती है। 6 नंबर के क्वेश्चन है, एक एक नंबर के क्वेश्चन है, ट्रू फॉल्स क्वेश्चन है। ये सारी जानकारी जो है आपको आपके प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर में मिल जाती है। तो आप इनको डाउनलोड कर सकते हैं। कैसे डाउनलोड करना है उसके बारे में तो मैंने आपको बताया ही, एक बार फिर से बता देता हूँ। ये है इग्नू की वेबसाइट जो कि आप देख रहे हैं। इसमें आप जाइए स्टूडेंट सर्विसेज पर, इसमें आपको डाउनलोड सेक्शन मिलेगा, उस पर क्लिक कीजिए। डाउनलोड सेक्शन पर क्लिक करने के बाद आपको प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर नजर आएगा, उस पर क्लिक कीजिए और ये आपका जून 2024 आपको नजर आ रहा है। इस तरीके से आप इनको डाउनलोड कर सकते हैं। तो इग्नू की तरफ से December 2024 के एग्जाम पर काफ़ी बड़ी अपडेट जारी की गई है। आप एक महीने से कम का समय अब आपके एग्जाम्स के लिए रह गया है, तो इनकी तैयारी आप शुरू कर दीजिए। तो आज की वीडियो में इतना ही।